भारत माता की भारत माता की नरेंद्र मोदी তোমায় জানাই স্বাগতম স্বাগতম স্বাগতম।
ढोल ताशे नगाड़े बजवाइए क्योंकि पीएम मोदी पधार रहे हैं। यही शोर इस वक्त त्रिपुरा, मेघालय में चारों तरफ से उठ रहा है। लेकिन जैसे त्रिपुरा में मोदी जी का स्वागत हुआ है, उसकी उम्मीद शायद किसी ने भी नहीं, सपने में भी नहीं की होगी, क्योंकि सोशल मीडिया पर अपने मुंह मियां बिट्ठू बनने के चक्कर में अमित मालवीय ने खुद के पैर पर कुल्हाड़ी जरूर मार ली, जिसके बाद लोगों के सवालों से बचना उनके लिए अब मुश्किल नहीं, बहुत मुश्किल हो गया है। वैसे शुरुआत में जो वीडियो आपने देखा है वो त्रिपुरा का बताया जा रहा है और खुद अमित मालवीय ये कह रहे हैं कि त्रिपुरा में मोदी का स्वागत, लेकिन जरा नजर डालिए इस वीडियो में कितने शख्स नजर आ रहे हैं आपको, और ऐसा लग रहा है कि ये मोदी का स्वागत नहीं बल्कि उनकी बेइज्जती जरूर कर रहे हैं, क्योंकि जहां पर भी मोदी जी जाते हैं वहां पर लोगों का जनसैलाब उमड़ पड़ता है, ऐसा बीजेपी की तरफ से कहा जाता है। लेकिन अब एक लाइन मोदी के लिए बना ही दी गई है कि जहां-जहां चुनाव होता है वहां-वहां मोदी खुद पहुंच जाते हैं, और ऐसा ही कुछ नजारा और ऐसी ही आहट त्रिपुरा और मेघालय से भी आ रही है। इस पूरे वीडियो में आपको महज छह लोग ही नजर आ रहे होंगे, वो भी बीजेपी का झंडा लहराते हुए। लेकिन क्या पता था, सोशल मीडिया पर हर चीज का जवाब मिल ही जाता है। वैसे आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह ही मेघालय की राजधानी शिलांग पहुंच चुके हैं और यहां पर उत्तर पूर्व परिषद की पचासवीं वर्षगांठ पर स्वर्ण जयंती समारोह में भी शामिल हुए। पीएम मोदी ने विपक्ष पर भी निशाना साधा है और ये कहा है कि 2014 से पहले यहाँ योजनाओं के लिए सिर्फ फीते काटे जाते थे, यानी 2014 के बाद से फीते नहीं काटे जा रहे हैं बल्कि सौगातें दी जा रही हैं। पूर्वोत्तर के विकास पर सात लाख करोड़ खर्च हुए। पिछली सरकार की सोच विभाजनकारी थी, लेकिन अब विवादों का बॉर्डर नहीं, विकास का कॉरिडोर है। उन्होंने ये भी कहा है कि बॉर्डर का विकास डंके की चोट पर हो रहा है। हम वाइब्रेंट बॉर्डर विलेज बनाएंगे। पीएम मोदी अपनी मेघालय त्रिपुरा की यात्रा के दौरान 6800 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं की आधारशिला भी रखेंगे और उनका शिलान्यास भी करेंगे। अब जरा रुख कर लेते हैं सोशल मीडिया पर, जहां पर इस पूरे वीडियो को लेकर तहलका मचा हुआ है और इस पूरे, अ, वीडियो में मोदी जी के स्वागत पर सीधा-सीधा सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या सिर्फ पूरे त्रिपुरा में छह ही लोग बचे हुए हैं जो मोदी का स्वागत करने के लिए आए हुए थे। अमित मालवीय का जो ट्वीट कि-, अ, किया था वो आप देख चुके हैं। मिस्टर रिएक्शन वाला की तरफ से ट्वीट किया गया है, लिखा है त्रिपुरा में सिर्फ छह लोग रहते हैं और क्वेश्चन मार्क लगाया है। अगला जो ट्वीट है वो अवतार अमरनाथ कुमार हैं। ट्विटर यूजर लिखते हैं, मित्रों का बिजनेस चीन के साथ है। चीन के सस्ते और घटिया सामानों को मित्रों द्वारा भारत में व्यापार किया जाता है। व्यापार से अरबों रुपए बनाए जाते हैं। अगर चीन के साथ युद्ध करेगा तो व्यापार खत्म हो जाएगा। इस चीनी एजेंट को देश से कोई मतलब नहीं है। मित्र का व्यापार बस आगे बढ़ाना है।
अगला जो ट्वीट है वो विपुल कुमार का है और इन्होंने राहुल गांधी के स्वागत वाला वीडियो शेयर किया है भारत जोड़ो यात्रा का और लिखा है कि welcome, और welcome ये कहना यही चाह रहे होंगे कि welcome ये होता है, ये देखिए। और सिंपली कॉम्प्लिकेटेड नाम के ट्विटर यूजर है, लिखते हैं कि दो रुपए कुलीज वेविंग फ्लैग्स, दो रुपए के जो कुली हैं वो फ्लैग को वेव कर रहे हैं, यानी जो झंडा है वो लहरा रहे हैं। वेद प्रकाश मीना है, लिखते हैं Modi is not supreme, India is supreme. Modi को हर जगह पर बढ़ा चढ़ाकर आप सुप्रीम सुप्रीम दिखाते रहते हैं, तो मोदी सुप्रीम नहीं है, इंडिया सुप्रीम है। जेडीएएस हैं, ये लिखते हैं कि त्रिपुरा के लोग जानना चाहते हैं, जब आप आ ही गए हैं त्रिपुरा में तो ये बता दीजिए कि साल में पचास हजार नौकरियों का क्या हुआ? ऐसा क्या हुआ कि मोदी खुद चुना गया हीरा को खुद मोदी ने गिरा दिया है और फिर दूसरे मालिक को ले आया है। जयेश करके ट्विटर यूजर हैं, ये लिखते हैं कि छह लोग त्रिपुरा में रहते हैं और बीजेपी पार्टी वर्कर्स जो हैं छह लोग वो मोदी का welcome कर रहे हैं, इससे ज्यादा और हास्यास्पद बात क्या हो सकती है। रवि रंजन है, लिखते हैं population of Tripura is six man, thank you Modi ji, ये बताने के लिए कि त्रिपुरा की पॉपुलेशन सिर्फ छह लोगों की है। अगला जो ट्वीट है वो अभी का है, लिखते हैं open your eyes, they are not welcoming PM Modi. अपनी आंखें खोलिए, ये पीएम मोदी का स्वागत नहीं कर रहे हैं, they are welcoming a BJP leader the Modi. ये सिर्फ और सिर्फ पीएम मोदी का स्वागत नहीं कर रहे हैं, ये लोग उस लीडर का स्वागत कर रहे हैं जो बीजेपी का सबसे बड़ा लीडर माना जाता है। अगला जो ट्वीट है वो किरण कुमार का है, लिखते हैं what a great way to welcome PM Modi. और थम इन्होंने शेयर किया है कि वाकई कितना बढ़िया तरीका है पीएम मोदी का स्वागत करने का। और एक ट्विटर यूजर हैं एक लाइव करके, एक लाइव, हाँ, और इसमें लिखते हैं कि ये इफ भारत माता की जय then you you are not Indian flag, इस तरीके का कुछ इन्होंने लिखा है। मतलब ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आप भारत माता की जय का नारा लगा रहे हैं तो आपको आपके हाथ में इंडियन फ्लैग होना चाहिए जो आपके हाथ में नहीं है। अल्तमश करके एक ट्विटर यूजर है, ये लिखते हैं कि त्रिपुरा के नाम पर छह भक्त और ग्यारह कैमरन कैमरामैन दिख रहे हैं बस, इसके अलावा और कुछ नजर नहीं आ रहा है। जो वेलकम आप दिखाने की कोशिश कर रहे हैं वो वेलकम नहीं नजर आ रहा है। मनोज शाह है, लिखते हैं कि फेकू अराइव्स, यानी फेकू आ रहा है। कौशिक हैं, ये लिखते हैं कि made for sand storm is not required, even a small breeze will destroy it. और जो वो शक्ल बनाई गई है वहां पर मोदी का स्वागत करते हुए, वो जो है सैंड की बनी हुई है, यानी रेत की बनी हुई है, और इसको बर्बाद करने के लिए आंधी की जरूरत नहीं है, इसको सिर्फ एक जो बूंद है वो ही बर्बाद कर सकती है। जरा सी हवा इसको पूरी तरीके से तहस नहस कर सकती है जिस तरीके से पीएम मोदी का स्वागत किया जा रहा है। सूरमा है भोपाली, लिखते हैं ambulance waiting for PM Modi to get passes. PM Modi का एंबुलेंस वेट कर रही है, जल्दी आइए मोदी जी, हम आपके पासिंग का वेट कर रहे हैं। पीके करके एक ट्विटर यूजर हैं, लिखते हैं I can't count six only, मतलब मैं काउंट नहीं कर सकता, इतनी ज्यादा भीड़ है और उसमें सिर्फ छह ही लोग हैं। आनंद कौशल हैं, लिखते हैं कि पांच पांच सौ रुपए देकर लाइन में खड़ा किया गया है बेचारों को, और हंसने वाला इमोजी इन्होंने शेयर किया है। अगला जो ट्वीट है वो श्रीधर का है, लिखते हैं कि एट पीपल और पांच सौ रुपए, और हंसने वाले इमोजी के साथ मजाक बनाया इन्होंने। और एक ट्विटर यूजर है दिव्यू करके, लिखते हैं कि चार लोगों को बीजेपी का झंडा पकड़ा के बोल रहा है Tripura welcomes Modi, what a joke. Khan साहब करके ट्विटर यूजर है, लिखते हैं huge welcome by total six people, बहुत बड़ा स्वागत किया गया है छह लोगों की तरफ से पीएम मोदी का। आहूजा करके एक ट्विटर यूजर है, लिखते हैं कि वाओ फाइव गाइज इंप्रेसिव, सिर्फ पांच लोग हैं, बहुत ही ज्यादा शानदार। इसको किस शब्दों में व्यक्त किया जाए, कितनी खुशी हो रही है वो मिल ही नहीं रहा है। ट्रू फेथ करके एक ट्विटर यूजर हैं, लिखते हैं कि no vision no mission, only corruption act of fraud. कोई विजन नहीं है, कोई मिशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ करप्शन है और ये है act of fraud. When voting remember the voters, जब वोटिंग होती है तो वोटर को याद कर लो। ऑल्सो रिमेंबर बीजेपी टैक्टिक्स, और बीजेपी की जो टैक्टिक्स होती हैं उनको भी आप याद कर लीजिए। Ignore the religious based political system that have corrupted India, और रिलीजियस जो, अ, बेस्ड पॉलिटिकल सिस्टम इस टाइम चल रहा है, धर्म की राजनीति, उसको पूरी तरीके से इग्नोर करिए। Think for the good of the country and vote for a secular democratic party, और ऐसी पार्टी के लिए वोट करिए जो कंट्री के लिए अच्छी है और आप लोगों के लिए भी अच्छी है, आप लोगों के बारे में अच्छा सोचती हो, उनके लिए वोट मत करिए जिनके पास कोई मिशन नहीं है, कोई इनका विजन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक्ट ऑफ फ्रॉड करते हैं। विश हैं, लिखते हैं yes I can see who is welcoming him peacock, और इन्होंने एक मूवी का सीन शेयर किया है जिसमें आयुष्मान खुराना की आंखों पर जो है काला चश्मा है और तब्बू उनका वेलकम कर रही हैं। इस तरीके से वेलकम का इन्होंने मजाक बनाया है। अजीत कुमार चौधरी हैं, लिखते हैं इवेंट मैनेजमेंट होता है ये, फोटो ओप्स और इवेंट मैनेजमेंट ही हर जगह चल रहा है, क्यों? सीधा सीधा ये लिख रहे हैं कि ये और कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इवेंट मैनेजमेंट है जो कहीं पर मोदी जाते हैं तो उसके पहले हर जगह पर दिखाई देता है फोटो के लिए, फिर माला लंबी सी डाली जाएगी और कहा जाएगा कि मोदी जी आए हैं, अब जयकारा लगाइए बिल्कुल बड़ा सा। और यही सारा कुछ अब त्रिपुरा में और मेघालय में शुरू हो गया है। मेघालय से भी कई ऐसी जो तस्वीरें हैं वो वायरल हो रही हैं।
लेकिन जिस तरीके से मोदी के वेलकम का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं, आपकी प्रतिक्रिया क्या है, आप इस पर क्या सोचते हैं जिस तरीके से मोदी का वेलकम हो रहा है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। बाकी सारी अपडेट के लिए Nation 360 के साथ लगातार बने रहिए। जय हिंद।